हेलो गाइस, आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। उम्मीद है आप सबकी होली अच्छे से बीती होगी। और मैं भी आज घर पे ही हूँ। होली तो मैं ज़्यादा खेलता नहीं, लेकिन यह है कि कहीं ना कहीं से थोड़ा बहुत तो हो ही जाता है। तो फ्री बैठा हूँ और घर पे हूँ, मम्मी के साथ और परिवार के साथ, और काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ और उम्मीद है आप सब भी बहुत अच्छे महसूस कर रहे होंगे। तो गाइज़, आज ऐसे बैठा था तो मुझे लगा कि आप लोगों से कुछ ऐसे अपने बारे में, अपने परिवार के बारे में बात करना चाहिए। तो मैं सोचा कि आपसे कुछ बात किया जाए। गाइज़, मेरे परिवार में मम्मी पापा, दो छोटे भाई और मैं रहता हूँ। और रिसेंट में कुछ दिन पहले, करीब दो साल पहले, एक नया मेंबर चीकू, वो भी शामिल हो गया है। सो अभी मैं आपको दिखाऊंगा, वो इस समय प्रेजेंट टाइम में है। खैर वो हमेशा तो नहीं रहता वो, लेकिन जब उसको भूख लगती है तो वो आ जाता है। और अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ उसको। और मेरे परिवार में काफ़ी घुला घुला मिला सा है वो, और काफ़ी अच्छा फिट कॉम्बिनेशन है उसका, मम्मी के साथ और मेरे छोटे भाई के साथ बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है। सो मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ, वो आया हुआ है और सरप्राइज़ है आप लोगों के लिए, वो कौन है, क्या है, कैसे है। तो अभी मैं बताना नहीं चाहता, आप लोगों को दिखाऊंगा उसके बाद ही बताऊंगा। और मुझसे ही थोड़ा सा उसका नहीं बनता है, क्यों? क्योंकि मैं हमेशा पूरा दिन बाहर ही रहता हूँ, तो पूरा दिन बाहर रहने की वजह से वो मुझे देखता नहीं है जल्दी, तो मेरे साथ थोड़ा सा कम फिट कॉम्बिनेशन है। बट मेरे मम्मी के साथ में, भाई के साथ में, पापा के साथ में बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन है। सो गाइस, देर ना करते हुए आइए आपको दिखाते हैं, क्योंकि आज वो है और मैं भी संयोग से हूँ, तो आप लोगों को दिखाता हूँ। नहीं तो अभी वो चला जाएगा, उसका अगर हुआ भोजन हुआ तो निकल जाएगा। सो अभी आया हुआ है वो खाने के चक्कर में। सो आइए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ बैक कैमरे के द्वारा, और मैं कैमरा बैक कर रहा हूँ। चलिए आप लोगों को दिखा रहा हूँ वो कहाँ है, किस तरह से है। सो गाइज, मैं चल रहा हूँ बाहर, ये देखिए मैं बाहर आ गया हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी बैक कैमरा करना पड़ेगा, थोड़ा सा ब्रेक करना पड़ेगा। सो देखिए गाइज़, किस तरह से वो मेरे छोटे भाई के पीछे पीछे टहल रहा है, और छोटा भाई उसको अभी खाने के लिए दे नहीं रहा है। अब वो जो है परेशान है, उसके पीछे पीछे टहल रहा है और वो उसको अपने पीछे पीछे घुमा रहा है। तो चीकू को परेशान करने में छोटे भाई को मेरे मज़ा भी बहुत आता है, क्योंकि वो मम्मी के पास जा कर के बैठ जाता है और मम्मी से काफ़ी ज़्यादा घुला मिला रहता है। तो मेरा छोटा भाई अब देखिए किस तरह से उसको परेशान कर रहा है। अरे अब उसको दो, दो कुछ उसको, हाँ।
ठीक है हाँ दे, दे, देखिए किस तरह से खा रहा है वो। बहुत अच्छे बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है गाइस, एकदम इतना बेहतर तरीके से कि लगता है जैसे हमारे यहाँ बचपन से ही पला बढ़ा हो ये, जबकि ये बचपन से ही नहीं रहा है, क्योंकि ये एक टाइप से आप ये समझ सकते हैं कि ये बाहर से आया हुआ है, जैसे कि जंगल में ही रहता था। छोटा सा बच्चा था, बहुत बड़ा नहीं था, लेकिन इसका पता नहीं कैसे क्या हो गया कि ये आ कर के हमारे परिवार के साथ में पता नहीं क्या लगाव है इसका, और आ कर के ये परिवार के साथ में रहने लगा। और इसको जो है जैसे मम्मी कुछ कभी दे देती थी, पापा दे देते थे। खैर मैं तो पहले प्रयागराज में रहता था और इस समय रिसेंट में घर हूँ, फिर भी मैं जो है बाहर रहता हूँ, भगा रहता हूँ इधर उधर कुछ काम से। तो कोचिंग वोचिंग के सिलसिले में कोचिंग पढ़ाना रहता है, कॉलेज जाना रहता है, तो मैं इधर उधर चला जाता हूँ। तो इसके लिए जो है मैं तो घर पे रहता नहीं, लेकिन मेरा छोटा भाई और मम्मी पापा ये सब लोग रहते हैं, तो उनके साथ में हमेशा घुला मिला रहता है। हाँ, हमेशा नहीं रहता है, जब इसको भूख लगेगी तब आएगा, बाकी ये खाना पीना खाने के बाद चला जाता है जंगल में, और जंगल में जाएगा और उसके बाद जो है अपना ये जंगल में रहेगा। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही, क्योंकि अब इसका समय हो गया है और बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा। So guys bye, take care of yourself.